नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। ये वीडियो तुला राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 30 जनवरी सुबह 11 बजे से भगवान शनिदेव जी की कृपा से तुला राशि वाले जातकों के जीवन में बड़ा बवाल होने वाला है। इन लोगों के जीवन के सारी समस्याओं से, दुख तकलीफों से, आर्थिक तंगियां और इन लोगों के जीवन की परेशानियों से इन लोगों को छुटकारा मिलने वाला है। और तुला राशि वाले जातकों के जीवन में कर्म प्रधान देवता भगवान शनिदेव न्याय करने वाले हैं। इन लोगों के जीवन में शत्रुओं का नाश होने वाला है, दुश्मनों को सजा मिलने वाली है और तुला राशि वाले जातकों को हर क्षेत्र में बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। मित्रों, वह कहते हैं ना, मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती हैं। मनुष्य को कभी धन दौलत की प्राप्ति होती है तो कभी कई प्रकार की संकटें, कई प्रकार की मुसीबतें और समस्याओं का सामना भी मनुष्य को अपने जीवन में करना पड़ता है। अब की बार भगवान शनिदेव जी की कृपा से तुला राशि वाले जातकों के जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। मित्रों, लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो मित्रों, तुला राशि वाले जातकों की संचार क्षमता भगवान शनिदेव जी की कृपा से उच्च स्तर पर होंगे। आप किसी नए उद्योगों को बेहतरीन कर सकते हैं। आपकी अधिकांश योजनाएं भी सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपके पास नए अधिग्रहण हो सकते हैं जो आपकी जीवन शैली में सुधार कर सकते हैं। आपका पारिवारिक जीवन में समस्याग्रस्त हो सकता है। आप कई प्रकार के दुखी और बच्चों के कारण भी आपके मन में चिंताएं भी जागृत होंगी। इन सभी में आपको समस्याओं को दूर करने के मौके भी प्राप्त होंगे। आपका जीवन साथी बहुत स्नेही और प्यार करने वाले होंगे जो आपके तनावों को उबारने के लिए नैतिक समर्थन भी प्रदान कर सकता है। मित्रों, आप व्यावसायिक रूप से बहुत ही सफल होंगे। आपका नाम और प्रसिद्ध व्यापक होंगे। आप अच्छे स्वास्थ्य का आनंद ले सकते हैं। आपका आत्मविश्वास काफी बढ़ जाएगा। आप अपने वरिष्ठों और सहकर्मियों का ध्यान भी सामान्य रूप से आकर्षित कर सकते हैं। प्राधिकरण और रैंक के व्यक्ति भी आपके पक्ष में होंगे। तुला राशि के जातकों को नई जिम्मेदारी मिल सकती है। आपको पद में प्रमोशन मिल सकता है। आपकी आमदनी बढ़ेंगी। आपका पारिवारिक जीवन भी आनंद में रहेगा। आपके बच्चे भी आपके लिए गर्व का स्रोत बन सकते हैं। यह समय मिश्रित परिणामों की प्राप्ति करवाने वाला है। इस समय आपके मन में अजीबोगरीब कई प्रकार के ख्याल आ सकते हैं। ऐसे में तुला राशि के जातकों को अनावश्यक जटिलताओं में फंसने से बचने का प्रयास करने होंगे। आपको चल रही परियोजनाओं में बाधाओं का सामना भी करना पड़ सकता है। वित्तीय मुद्दों को हल करने में आपका समय कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अच्छे से विचार कर लें और आपके द्वारा कठिनाइयों से छुटकारा दिलवाने में यह समय मददगार साबित होंगे। पारिवारिक जीवन में आपका सामंजस्यपूर्ण रहेंगे। आप बड़े ही उत्साह के साथ पारिवारिक गतिविधियों में भाग ले सकते हैं और कुछ यात्राएं हो सकती हैं जो आपके लिए लाभदायक साबित होंगे। आपका पारिवारिक जीवन भी अस्थिरता रह सकता है। आपका अपने माता पिता के साथ व्यवसायिक मतभेद हो सकते हैं। प्रेम संबंधों के लिए आपका यह समय बहुत शुभ रहेंगे। नौकरी पेशा वाले जातकों को भी कठिन परिश्रम से अपने वरिष्ठों को संतुष्ट कर पाने में सक्षम होंगे। यदि आप अपना दृष्टिकोण बदल लें और ईमानदारी से काम करें तो आने वाले दिनों में आपके रैंकिंग, प्राश्रमिक और लोकप्रियता में बढ़ोतरी होंगे। आप कुछ नवीन शौक को विकसित कर सकते हैं जो आपके जेब पर भारी पड़ सकता है। मित्रों, आपको जीवन में आर्थिक स्थितियों को, व्यापारिक स्थितियों को लाभदायक बनाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपके लिए यह समय सुखद अनुभव के होंगे। आत्मविश्वास और फुर्तीबाज तरीके से आपको परिणामों के अच्छा मुनाफा भी प्राप्त होंगे और पारिवारिक प्रवेश में तनावपूर्ण स्थितियों के चलते पारिवारिक सदस्य भी आपके सफलताओं का पूर्ण आनंद ले सकता है। प्रेमियों को प्रेम संबंधों में कई प्रकार की मुश्किलों को दूर करने के मौके भी प्राप्त होंगे। आप अधिक साहस और कार्य कुशलता के साथ कार्य कर सकते हैं।
मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको शुभ और अच्छे समाचारों की प्राप्ति होंगी। कामकाज को लेकर आप कोई नई योजना बना सकते हैं। पारिवारिक समस्याएं दूर होंगी, स्वास्थ्य में सुधार होंगे, अधिकारियों को काम एक अनुकूल स्थितियां मिल सकती हैं। पैतृक संपत्ति से लाभ हो सकते हैं। दूसरों के द्वारा की गई मदद भी आपके अनुकूल होंगी। अधिकारियों को काम करने पर भी तारीफें मिल सकती हैं और नए सामग्री को जोड़ने की कलात्मक आपकी बढ़ सकती हैं। काम बनाने के लिए आपको सिफारिश भी करनी पड़ सकती हैं। कार्यस्थल में बड़े अधिकारी आपकी कार्यकुशलता से काफी प्रसन्न होंगे। अपनों का साथ भी प्राप्त होंगे। आपके रुके हुए कार्य भी रफ्तार पकड़ सकते हैं। आने वाला समय आपकी आय और नौकरी में पदोन्नति दे सकता है। मां दुर्गा की कृपा से आपके लिए समय शुभ और अच्छा रह सकता है। आपको अपनी मेहनत का अधिक लाभ मिल सकते हैं। पारिवारिक वातावरण भी आपका खुशहाल बना रहेगा। प्रेम जीवन में मधुरता आ सकती है। आप अपने किसी प्रिय मित्र से मुलाकात कर सकते हैं जो आपके लिए काफी शुभ और काफी लाभकारी रह सकता है। आपके जीवन में इस समय आपको विशेष बड़ी खुशखबरी हासिल होंगी। सफलता पाने के मौके भी प्राप्त होंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन का हर पल हर लम्हा शानदार तरीके से बीतेगा। व्यापार व्यवसाय में उन्नति के अवसर भी सामने आएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में भी आपको अपार सफलताएं मिलेंगी। आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकता है और शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में आप नए कीर्तिमान को स्थापित करते हुए आगे बढ़ेंगे। व्यापार में आपको जबरदस्त लाभ हो सकता है। आपके समाज में मान सम्मान बढ़ सकते हैं। प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। आपके द्वारा लिया गया महत्वपूर्ण निर्णय लाभदायक रह सकता है। यात्राओं से जुड़ी आपको कोई शुभ सूचना मिल सकती है। परिवार में आपका सुख आएगा। आपका व्यापार भी तेजी पकड़ सकता है। आपको नौकरी पेशा वाले लोगों के सैलरी में बढ़ोतरी होंगी। बेरोजगार लोगों को ज्यादा पगार वाली नौकरी मिल सकती है। आपको उधार दिए हुए पैसे भी वापस मिल सकते हैं। आपको नया कार्य शुरू करने का मौका मिलेगा। जीवन साथी की तरफ से आपको बड़ी खुशखबरी सुनने को मिलेंगी।
मित्रों, भगवान श्री विष्णु जी की कृपा से आपकी चिंताएँ समाप्त होंगी, धन के क्षेत्र में आपको वृद्धि मिलेंगी, माता लक्ष्मी की दया दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेंगी। जल्दी ही बहुत सारा धन इकट्ठा करने में कामयाब होंगे, आपको अचानक से शुभ समाचार भी प्राप्त हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए आने वाला समय अच्छे दिन साबित होंगे, पढ़ाई लिखाई में भी बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। बेरोजगार युवाओं को नौकरी मिल सकता है, घर में आप किसी धार्मिक उत्सव को कर सकते हैं, आपको जीवन में आगे बढ़ने के मौके भी प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र में लिया गया फैसला भी आपके लिए काफी निर्णायक और काफी खास रह सकता है। आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं तथा कार्य क्षेत्र में लिया गया फैसला भी आपके लिए काफ़ी निर्णायक हो सकता है। आप अपने कारोबार में आर्थिक लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। धन प्राप्ति का योग बनेगा। जो भी कार्य करेंगे उसमें बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। मित्रों का भरपूर सहयोग मिल सकते हैं। विद्यार्थियों को भी उम्मीद के अनुसार परिणाम मिल सकते हैं। परिवार के सदस्यों के साथ समय बिता सकते हैं और कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं और किसी व्यवसायिक यात्राओं पर आपको लाभ हो सकता है और आप अपनी यात्राओं पर भी विशेष लाभ की प्राप्ति। कोई बड़ा फैसला लेना सोच विचार कर ही काम करने से जरूरी रह सकता है। लोगों की राय को गौर से सुनने का प्रयास करें। पैसों के किसी उलझे हुए मामले को सुलझाने में आपका कोई अधिकारी या कोई बड़ा आदमी आपकी मदद कर सकता है। दूसरों की मदद करने के आपको कई मौके मिल सकते हैं। आप अपने जीवन में काफ़ी बड़ी खुशियों को हासिल कर सकते हैं। दोस्तों की मदद से भी आपको फायदा मिल सकता है। आपको आर्थिक रूप से बड़ा लाभ हो सकते हैं। आपकी माता के स्वास्थ्य में सुधार आएगा। आपके द्वारा किए गए प्रयास सफल होंगे। आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय परिवार के साथ बिता सकोगे। आपको आमदनी के नए स्रोत हासिल होंगे। आप व्यवसाय और नौकरी में बड़ी प्रगति हासिल कर सकते हैं। अटका गया काम भी अचानक से शुरू हो जाएगा। घर में खुशियां होंगी। आपकी मेहनत भी रंग ला सकती हैं। आप उचित लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। आप किसी अच्छी जगह इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक और काफ़ी सुकूनदायक हो सकता है। आपके जीवन में धन की वर्षा होंगी। आपको विशेष फायदे होंगे। आपका व्यवहार भी लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। आप अपने काम पर अधिक ध्यान केंद्रित करने की कोशिश करें, आपको परिणाम भी अच्छे मिलेंगे। विवाहितों के लिए दिन काफी अच्छे होंगे। जीवन साथी से कोई अच्छा उपहार मिल सकता है। आपको अपने खर्चों पर कंट्रोल रखने की जरूरत रह सकती है। आप अपने खर्चों को कंट्रोल में रखने की अवश्य कोशिश करें। भगवान श्री विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आपको सुनहरे और अच्छे परिणामों की प्राप्ति होंगी। वहीं आपको व्यवहार से लोग भी काफ़ी प्रसन्न होंगे। आपके जीवन में आपको किसी नई पद्धति के निर्माण और नए कार्य क्षेत्र में नया भागीदारी मिल सकते हैं। कारोबार में आर्थिक लाभ हो सकता है। धन प्राप्ति का योग बनेंगे। जो भी कार्य करेंगे उसमें बेहतर परिणाम मिलेंगे। मित्रों का भरपूर सहयोग मिल सकता है। परीक्षार्थी भी उम्मीद के अनुसार परिणाम को प्राप्त कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों के साथ समय बिता सकते हैं और कहीं घूमने जा सकते हैं और किसी व्यवसायिक यात्राओं पर जा सकोगे। यात्राओं से लाभ होंगे और कोई बड़ा फैसला लेना है तो आप सोच विचार कर ही काम करने की कोशिश करें। लोगों की राय गौर से सुनने का प्रयास करें। पैसों के किसी उलझे हुए मामले को सुलझाने में आपका कोई अधिकारी या कोई बड़ा आदमी आपकी मदद कर सकता है। दूसरों की मदद करने के कई मौके मिल सकते हैं। दोस्तों की मदद भी आपको फायदा दिला सकते हैं। आपको आर्थिक रूप से बड़ा लाभ मिल सकता है। आपकी माता के स्वास्थ्य में सुधार होंगे। आपके द्वारा किए गए प्रयास सफल होंगे। आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय परिवार के साथ व्यतीत कर सकते हैं। आपको आमदनी के कई नए स्रोत मिल सकते हैं। आप व्यवसाय और नौकरी में बड़ी प्रगति को हासिल कर सकते हैं। अटका गया कार्य भी अचानक से शुरू हो सकता है। घर में आपके खुशियाँ होंगी, आपकी मेहनत भी रंग ला सकते हैं। आप उचित लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। आप किसी अच्छी जगह नया इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रह सकता है। आपके जीवन में आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगी। आप लोगों के ऊपर माता लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेंगी, जिसकी वजह से आपके कामकाज में सुधार होंगे। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में उच्च परिणाम मिल सकते हैं। बिजनेसमैन करने वाले लोगों की बनाई गई योजनाएँ सफल होंगी। दोस्तों की तरफ से भी आपको पूरा सहयोग मिल सकता है। कोर्ट कचहरी के मामले भी आपके हक में रह सकते हैं। आपको धन कमाने में सफलता हासिल होंगी। आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने बना सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। घरेलू जीवन भी अच्छा रह सकता है। आसपास के लोगों की मदद मिल सकती है। अतिरिक्त आमदनी के स्रोत हासिल हो सकते हैं। नौकरी पेशा वाले लोगों को कामकाज का दबाव कम होंगे। प्रभावशाली लोगों की सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होंगी। घर परिवार के लिए कीमती चीजों की खरीदारी कर सकते हैं। आपके द्वारा दी गई सलाह कारगर साबित होंगी। रुके बिगड़े कार्य भी तुरंत बनेंगे। इस समय आपके घर में कोई शुभ कार्य हो सकता है। अविवाहित व्यक्तियों को शादी या लव का प्रबोधन मिल सकता है। आपके कई सालों से अटके हुए कार्यों में सफलतापूर्वक पूरे होंगे। प्रेम जीवन में आपके लिए आनंदमय रह सकता है। महादेव की कृपा से आपके जीवन में चल रही सभी समस्याओं का अंत होंगे। आपको अचानक से बड़ा फायदा मिल सकते हैं। आकस्मिक धन लाभ होने का प्रबल योग बन रहा है। आप अपने जीवन में बहुत ही अनुकूल और काफी सकारात्मक परिणाम की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके जीवन में आपको मांगलिक कार्य करने के मौके मिल सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में भी आपको विशेष सफलता हासिल होंगी। स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें भी दूर होंगी। आपको परिवार में किसी भी प्रकार के व्यवसायिक मतभेदों से दूर रहने की जरूरत रह सकते हैं। जबरन आप किसी नए कर सकते हैं। आपके सभी काम सफल होंगे। आपके रुके हुए सारे के सारे काम बन सकते हैं। आपके प्रेम विवाह में तकदीर हो सकती है। बेरोजगार लोगों को रोजगार के अवसर मिल सकते हैं। आपका समाज में मान सम्मान बढ़ सकता है। यदि आप कहीं निवेश करते हैं तो उसका भारी मुनाफा मिल सकता है। छात्रों के लिए मिला जुला फल देने वाला होगा। आप लोगों को घुटनों और जोड़ों के दर्द में राहत मिल सकती है। कार्यस्थल पर भी आपको सफलता की प्राप्ति होंगी। आपके कामों की प्रशंसा होंगी। वरिष्ठों का सहयोग मिल सकता है, किंतु आर्थिक मामलों में बड़ा सहयोग लेना आपके लिए उचित रह सकता है। आपके द्वारा बनाई गई सभी योजनाएँ सफल होंगी। रिश्तेदारों की तरफ से आपको सहायता मिल सकती है। पारिवारिक जीवन में आपकी खुशहाली और शांति आ सकती है। दाम्पत्य जीवन में आपका संबंध मजबूत होंगे। आपके सोचे गए अधिकतर कार्य भी पूरे होंगे। आप अपने जीवन में काफी बड़ी खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। पैसों से जुड़ी आपकी सभी समस्याएँ दूर होंगी। पैसों के संबंधित क्षेत्रों में भी आपके व्यापार में साझेदारी हो सकती है। आपको दूसरों की शिकायतों के प्रति किसी भी प्रकार का कोई भी निर्णय लेने का पड़ सकता है। आप अपने धन का संचय करने में काफी सफल होंगे। आपके चमके आपके चमकते विभाग के सितारे भी आपका सहयोग करने वाले हैं। आपको जीवन में अचानक से लाभ हो सकता है। आने वाले दिनों में आपको सट्टेबाजी में लॉटरी लग सकते हैं। शारीरिक और मानसिक रूप से आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छे होंगे। नौकरी के तलाश कर रहे जो लोगों को काफ़ी ज़्यादा मनचाही सफलता हासिल होंगी।